यह है exercise 7.5 question number first. Question number first आपका दिया गया है x upon x plus one और x प्लस टू, इसको हमें इंटीग्रेट करना है। तो हम क्या करेंगे, पहले इसमें यहाँ पे पार्शियल फ्रैक्शन लगाएंगे जिसको आंशिक भिन्न भी बोलते हैं। इसको हम लिख सकते हैं x upon x plus one x plus two is equal to, यहाँ पे लेट करेंगे a upon x plus one और plus b upon x plus two. उसके बाद आपको क्या करना है, एलसीएम लेंगे इधर का, x upon x plus one x plus two is equal to, इसका एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा a x plus two plus b x plus one upon x plus one और एक्स प्लस टू। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ x plus one x plus two x plus one x plus two से दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये आपका बचेगा x is equal to a x plus two plus b x plus one. अब हमें यहाँ से ए और बी की वैल्यू निकालनी है। अब ए की वैल्यू कब आएगी भाई, जब बी की वैल्यू जीरो होगी। ए की वैल्यू कब आएगी, जब बी की वैल्यू जीरो होगी। इस पूरी टर्म को जीरो कैसे करेंगे, पूरी टर्म जीरो होगी आपका, ये एक्स प्लस वन है तो x plus one is equal to zero, तो x is equal to put करोगे माइनस वन इक्वेशन नंबर वन में, तो put x is equal to minus one in equation number first. जहाँ जहाँ x है वहाँ पे माइनस वन पुट करना है आपको, तो ये आपको होगा minus one is equal to a x plus two, sorry minus one plus two plus b minus one plus one, one one zero हो जाएगा, तो minus one is equal to two में से वन गया वन, यानी कि ए, तो आपकी ए की वैल्यू हो गई माइनस वन। अब हमें क्या करना है, बी की वैल्यू निकालनी है। बी की वैल्यू कब आएगी, जब ए की वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो यहाँ पे आप पुट करेंगे क्वेश्चन में, put x is equal to कितना, minus two, x is equal to minus two, तो पुट करेंगे minus two is equal to, ये तो जीरो ही हो जाएगा, plus b minus two plus one, तो minus two is equal to minus b, या फिर माइनस से माइनस कैंसिल, तो यहाँ से आपको बी की वैल्यू मिल जाएगी कितनी, वन। ये आपकी बी की वैल्यू हो गई। अब आप क्या करोगे, ए और बी की वैल्यू यहाँ पे पुट करोगे तो ये आपका हो जाएगा one upon x plus one, a की वैल्यू कितनी minus one, minus one upon x plus one plus b की वैल्यू आपकी कितनी आई वन, तो ये आपका हो जाएगा One upon x plus two. ये हमने इसको सोल्व कर लिया। अब क्या करना है, इसको इंटीग्रेट करना है डी एक्स, यहाँ से माइनस और वन अपॉन एक्स प्लस वन को क्या लिखेंगे, लॉग एक्स प्लस वन और plus log one upon x plus two. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं log x plus two, sorry one upon नहीं है, एक्स प्लस टू है, upon log x plus one plus c, और यही आपका आंसर आ जाएगा। इसमें हमें क्या करना है, बस इस क्वेश्चन को आंशिक भिन्न में पार्शियली डिवाइड कर देना है अलग अलग दोनों को, और उसके बाद फिर इसको इंटीग्रेट कर देना है।